हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारा हूं कि कैसे आप अपने Infinix Hot 30i Android मोईल फोन में आप अपने मोईल फोन का जो स्टोरेज आप उसे खाली कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वालो हूं तो चल II video को में स्टार्ट कर लेते हैं देकी दूस्तो अगर आपको अपने mobile phone का इस्टोरेज अगर खाली करना है न तो सबसे पहले तो आपको जो यह 25 ऑपन अपने mobile phone की गैलरी का उपन कर लीजे 275 पिंध के अधर आपने जितनी किसे आप जो अपने फोन की गैलरी में से अगर आप फालतु का डेटा अगर पर्मनेंट डिलीट कर देंगे तो इससे आपका जो इस टोरेज है वह आपका खाली हो जाएगा ठीक है अब दूस्तों इसके बाद यहाप आपको अगला प्रोसेस करना है कि आपके देखें मुव इसके अंदर दो option मिलते हैं तो clear storage का दूसरा clear catch का आपको पहले इसे clear catch पर टैप करना है इसके बाद clear storage पर टैप करना है आपका एक page आएगा delete app data का इसमें आपको ok का बटन या delete का बटन दिखेगा इससे tap करना है आपका यह जो user data और यह जो catch है इन दोनों के सामनाला data आप आपका zero हो जाएगा ठीक है इस तरीके सा आपको अपने mobile phone के सभी apps को reset कर देना है ठीक है अब दोस्तों यह पर आपको अगला काम यह करना है देखिए आपके mobile phone में काफी सारे apps होंगे जो कि फाल्तु के होंगे जिने आप बिल्कुल भी इस्तमाल नहीं करते हैं तो जितने आपके फोन में इंस्टॉल होता है तो आपके फोन के storage को कबर करता है तो इसी तरीके से अगर आप फाल्तु के apps अपने phone से अटा देंगे तो इससे आपका जो फोन का storage होगा वो खाली हो जाएगा ठीक है अब यहां पर आपको अगला process यह करना है देखिए आपके mobile phone में का अफिस सारे ऐसे apps होंगे जिनके अंदर backup की setting मिलती है तो आपको जिस जिस एप के अंदर backup की setting मिलती है उन सभी apps के अंदर से आपको backup setting को बंद करना है ठीक है एक एक जामपन के लिए यहां पर मैं आपने phone की gallery को open कर लेता हूँ एक app के बारे में बता रहा हूँ देखिए स सबसे उपर हमारी जो profile picture होती है इसे आपको tap करना है यहां पर आपका एक page आएगा इसमें देखिए backup की setting है ठीक है यह backup इस ओफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने backup setting पहले से बंद कर रहे है अगर यह आपकी चालू रहती है तो आपको नीचे off का button होगा off पर tap करके आपको इस इसके अंदर आपको सबसे नीचे की side आना है यह आपको system पर tap करना है इसके अंदर आपको backup setting मिलती है ठीक है तो इसे आपको tap करके नहीं तो यहां पर आपको अगर यह backup अगर चालू है तो आपको इसे बंद रखना है ठीक है यह मेरा पहले से बंद है तो दोस्तों आपको तब ही करना है, जब मेरे बता है हुए, पिछले process में से कोई भी process काम नहीं करता है, तब आपको phone को reset करना है, otherwise बिलकुल नहीं करना है, phone को reset करने के लिए, phone का आप setting page open करिए, इसमें आपको सबसे नीचे system पे tap करना है, इसके अंदर आपको reset option टैप करना है, इसके अंदर आपको किसी दूसरे phone में transfer करना है, या उसका backup लेना है, फालतों data phone में ऐसे छोड़ देना है, वो reset करने से delete हो जाएगा, दूसरी बात यह धियन रखना है, आपको phone की gmail ID और उसका password, आपको पहले से note करके रखना है, यह दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही phone को reset कर इस वीडियो में आपको जितने ही process आपको बता है, सारे आपको use करने तो इससे आपके phone का storage खाली रहेगा, ठीक है?